उतना। ऊपर से मसल को भी कुछ ज़्यादा काम नहीं करना पड़ा, वो भी रिलैक्स है कि हम क्यों रहे हैं इसके साथ में जब ये वेट लिफ्टिंग नहीं कर रहा, ये अपनी बॉडी का वेट नहीं उठा रहा, नॉर्मल जो भी काम करता है जितने के लिए हमारी मसल होती है, क्योंकि यहाँ पर ग्रेविटी से हम कॉन्स्टेंटली फाइट कर रहे होते हैं। जब अगर आपको कोई ग्लास भी उठाना है तो उसके लिए भी आप ग्रेविटी से एक्चुअली में लड़ ही रहे हो उठाने के लिए, आप एक लीटर की बोतल उठा रहे हो उसके लिए भी आप ग्रेविटी से लड़ रहे हो, लेकिन वहाँ पर लड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो बॉडी का जो मसल है वो लूज़ होता चला जाता है और बोन लूज़ की वजह से कैल्शियम एक्सक्रीशन होता रहता है किडनी से, जिसकी वजह से उसको काफ़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है और उससे किडनी स्टोन भी हो सकता है, यानी कि पथरी हो सकती है। और वो जब वहाँ पर हो जाती है तो उसका पेन असहनीय होता है, जिसकी वजह से वहाँ पर दिक्कतें और भी ज़्यादा बढ़ सकती है इनकी, अगर इस तरीके का इशू इनके साथ में हो जाता है, क्योंकि वो जो पेनफुल एक्सपीरियंस होता है वो अनबेरेबल होता है और उसके लिए एक मेडिकल प्रोफेशनल की ज़रूरत होती है जो कि वहाँ पर होगा, लेकिन जो ट्रीटमेंट धरती पर हो सकता है वो वहाँ नहीं हो सकता। ऊपर से जैसा आपको मालूम रहता है कि भाई जैसे जैसे उम्र बढ़ती चली जाती है हमारा इम्यून सिस्टम भी स्लो हो जाता है, उतने अच्छे तरीके से काम नहीं करता, जिसकी वजह से हमारे पास दूसरे हेल्थ रिस्क भी बढ़ जाते हैं, जैसे कि इन्फेक्शन वगैरह के, और वो वहाँ पर अगर इनको हो जाता है किसी तरीके से तो उसमें भी शायद इनका इम्यून सिस्टम उतना साथ ना दे, जिसकी वजह से एक और इशू इनके साथ में बन जाता है। और तीसरा होता है मेंटल इशू का। ये लोग यंग नहीं है, इन्होंने अपनी लाइफ में सब कुछ अचीव कर लिया है, इनकी फैमिली है धरती पर, इनकी एक अच्छी खासी लाइफ है, तो इनको कुछ भी प्रूव करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन ये गए थे आठ दिन के लिए, अब वो आठ दिन किस तरीके से एक महीना हो गया, जिसके बाद में इनको धीरे धीरे होम सिकनेस होने लगेगी। आप कहीं पर भी अगर किसी दूसरी जगह घूमने फिरने जाते हो तो आपको कितने दिनों में अपने घर की याद आने लगती है, मे बी शायद दूसरे दिन ही अपने घर की याद आने लगती हो, या फिर पाँच दिन बाद घर की याद आने लगती हो, या फिर जब वापस आने का टाइम होता है तब याद आने लग गई हो। तो मतलब तो सातवें आठवें दिन तो इनको याद आने लग गई होगी, लेकिन उसके बाद में इनको मालूम चलता है कि भैया वापसी हो ही नहीं सकती, बाहर कुछ दिक्कतें चल रही हैं स्टार लाइनर के अंदर, जिसके बाद में ये बस फंसी जाते हैं वहाँ पे। और किस तरीके से एक महीना इनका बीता है वो ये जाने, या फिर वहाँ के दूसरे एस्ट्रोनॉट जाने की किस तरीके से रह रहे हैं। तो मेंटल इशू एक बहुत बड़ी समस्या है वहाँ पर। और ऊपर से स्टार लाइनर ने तो इनको एक और स्ट्रेस दे रखा होगा कि क्या हम वापस जिंदा लौट भी पाएंगे अगर इसके अंदर वापस जाते हैं। हालांकि भरोसा होगा इनको नासा पे, स्टार लाइनर बेशक ना हो, लेकिन नासा के ऊपर भरोसा होगा, क्योंकि नासा वाले बिना एक एक चीज़ को पूरी तरीके से कंफर्म किए भेजेंगे नहीं इनको वापस धरती पे। हाँ, वो स्पेस एक्स के क्रू ड्रैगन का इंतज़ाम ज़रूर कर सकते हैं कि अगर इससे नहीं हुआ तो वो निकाल के लाएगा इनको स्पेस से। तो इतना कुछ सहना पड़ेगा और बचना पड़ेगा इनको इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पे जितने दिन ये वहाँ पर रहेंगे। हालांकि थोड़ी बहुत एक्सरसाइज तो ये भी करते होंगे, जो कि आर्टिफिशियल ग्रेविटेशनल पुल वाली मशीनें होती हैं, जो कि थोड़ी बहुत लेग्स को मूवमेंट देगी, हाथों को देगी, तो मसल थोड़ी बहुत बचेगी। एक्सरसाइज करते रहेंगे तो बोन डेंसिटी, मसल वगैरह ये सब रहती है, लेकिन लूज़ फिर भी हो रही होती है, क्योंकि जैसे जैसे उम्र बढ़ती है तो आप देखते होंगे खुद ब खुद धरती पे ही लूज़ होने लग जाती है, तो वहाँ पे तो एक्सरसाइज करके चलो थोड़ी बहुत आप स्लो कर सकते हो, लेकिन बंद नहीं कर सकते अपनी मसल और डेंसिटी लूज़ होने का। हालांकि एक प्रॉपर डाइट भी रहती है इनकी, प्रॉपर न्यूट्रिशन भी रहता है और फैमिली के साथ में इनको कनेक्ट रखा जाता है, बातचीत करवाते रहते हैं और एक मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल भी कंसल्टेशन करता रहता है, इनके साथ में बातचीत करता रहता है। तो एक स्ट्रेस मैनेजमेंट इनकी रहती है। हालांकि आठ दिन के बाद में तो इनकी हालत क्या होगी वो आप समझ सकते हो। जो भी घूमने फिरने जाता होगा उन्हें पता होगा कि घर की कितनी याद आने लगती है जैसे जैसे दिन नज़दीक आने होते हैं वापसी के। हालांकि एक वक्त ऐसा आ जाता है कि चाहे दिन आए ना आए, लेकिन घर की याद आने लगती है, घर का बेड याद आने लगता है, घर का खाना याद आने लगता है, मम्मी पापा सब याद आने लगते हैं जैसे ही घर से दूर चले जाते हैं। और ये घर से ही नहीं है तो धरती से काफ़ी दूर हैं, तो मतलब तो आने की इनको कितनी ज़्यादा जल्दी होगी वो यही जान सकते हैं और वो लोग जान सकते हैं जो घूमते फिरते रहते हैं। हालांकि जब ये धरती पर आएंगे आप इनके चेहरे से ही पता लगा लोगे कि ये कितने डेस्परेट थे घर आने के लिए, और शायद एक आधा बंदा क्राई भी कर जाए जिस तरीके से मतलब ये फंस गए हैं वहाँ पे।